नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का stock for money YouTube channel पर। Route Mobile Ltd अपने 52 वीक हाई से बहुत ज़्यादा टूट चुका है। 1569 रुपीज में अब कंपनी ट्रेड कर रहा है दोस्तों, लगातार डाउन ट्रेंड में है और गिरावट दिखा रहा है। सवाल यही है कि ये कंपनी जो है कब बाउंस बैक करेगा। हालांकि कंपनी का क्वार्टर थ्री रिजल्ट जो है बहुत ही शानदार था, परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया करके दिखाया था, फिर भी देखिए कंपनी में प्रेशर है दोस्तों। अब जो है सबके मन में एक ही सवाल है, कंपनी बाउंस बैक कब करेगा? इसका आंसर दोस्तों किसी के पास नहीं है। कंपनी बहुत ही जबरदस्त है और आने वाले समय में भी ऐसा बेहतरीन रोबस्ट परफॉर्मेंस भी जो है दिखा सकता है, क्योंकि कंपनी जो है CPaaS communication platform as a services इस सेगमेंट का दोस्तों मार्केट लीडर कंपनी है। इस प्लेटफॉर्म का जो है ये जो है लीडिंग कंपनी में कंपनियों में से एक है। अगर मैं बात करूं सी पास मार्केट की, ग्लोबली ये दोस्तों बहुत ही शानदार तरीके से आने वाले समय में ग्रो करने जा रहा है। ये देख पा रहे हैं 34.2 बिलियन यूएस डॉलर का मार्केट सामने है, जो कि 2026 तक ये हो जाएगा। कितना? 34.2 बिलियन यूएस डॉलर। अब की अगर मैं आंकड़ा बताऊं 2021 का, ये देखिए 8.7 बिलियन यूएस डॉलर है दोस्तों ग्लोबली। तो आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं इस सेगमेंट में कितना बड़ा अपॉर्चुनिटी है। और ये कंपनी जो है Route Mobile Ltd, मुझे नहीं लगता कि इस इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी को दोस्तों हाथ से जाने देगा। ये तो गया कंपनी का जो ग्लोबल मार्केट। अगर मैं कंपनी की बिजनेस के बारे में बताऊं दोस्तों, ये कंपनी जो है हम जो रोजमर्रा की जिंदगी में दोस्तों कहीं ना कहीं इस कंपनी की जो है सर्विसेज को यूज डेली करते हुए नजर आते हैं। क्या है, हम लोग जो ट्रांजैक्शन करते हैं, ट्रांजैक्शन ट्रांजैक्शन के समय में जो नोटिफिकेशन आता है, जो मैसेज आता है दोस्तों, मैसेज का जो आदान प्रदान होता है, लेन देन होता है, इस सेगमेंट में जो इसके बैकएंड में जो सर्विसेज काम करता है, और वो सर्विसेज किसका है, Route Mobile Ltd का। ऐसा बहुत सारे सर्विसेज हम कंपनी का यूज करते हुए नजर आते हैं, जैसे कि ई क्यू एस ई हुआ और नोटिफिकेशन हुआ, एसएमएस हुआ, मेल्स हुआ, बहुत ऐसे जो है दोस्तों यहाँ पर इसका सर्विसेज जो है हमको डेली मिलते नजर आता है। बाकी कंपनी देखिए 270 प्लस डायरेक्ट एमएनओ के साथ कनेक्टेड है।
ग्लोबली 900 प्लस एमएनओ और सुपर नेटवर्क के साथ ये जो है कनेक्टेड नजर आता है। 20 लोकेशंस में ये सर्विस प्रोवाइड करता है, जैसे ग्लोबल फुटप्रिंट देखिए 20 प्लस लोकेशन है, 2500 प्लस एक्टिव, एक्टिव अवेलेबल क्लाइंट्स इसके पास मौजूद हैं, 215 प्लस न्यू कस्टमर्स अभी रिसेंटली इस क्वार्टर में कंपनी जोड़ते हुए नजर आ रहा है। इसका इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए 13 डेटा सेंटर्स हैं, 6 S M S C S globally इसके मौजूद हैं। कंपनी का अगर मैं बात करूं रेवेन्यू, जी हाँ दोस्तों, ये कि 2019 से 2021 तक ये 29% सीएजीआर से ग्रो कर रहा है। इबिटा की अगर बात करेंगे ये 42% के हिसाब से ग्रो करते हुए नजर आ रहा है और फ्यूचर इसका बहुत ही जबरदस्त है। ऐसा रोबस्ट परफॉर्मेंस कंपनी आने वाले समय में भी दे सकता है। बाकी कंपनी का अगर दूसरा पॉइंट के ऊपर बात करेंगे, ये देखिए रेवेन्यू जो कि बहुत बड़ी-बड़ी देशों से आता है दोस्तों। देखिए यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका जैसे ये में सर्विसेज प्रोवाइड करता है। इंडिया में से ज्यादा मैक्सिमम रेवेन्यू आया है देखिए, जो कि 51% नजर आता है। बाकी कंपनी का अगर जो डिमांड मोमेंटम की अगर बात करेंगे, systematic road map to created create sustainable growth and momentum, देखिए ये सिस्टमेटिकली ये रोड मैप भी तैयार कर चुका है। कस्टमर एंगेजमेंट सेगमेंट में देखिए जो कि identity verification, payment collections, business process management, internal communication, alert, notification जैसे सर्विसेज कंपनी का है और ये सर्विसेज जो है प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी का और किसको करता है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो ये किसके जरिए करता है और क्या-क्या यहाँ पर इन्होंने लिखा है। टू वे मैसेजिंग होता है, रूट ओटीपी आता है, रूट कनेक्टर, ये तमाम चीजें यहाँ से कंपनी का जो है ट्रू कॉलर, आरसीएस, इस बैकग्राउंड से अगर आप हैं दोस्तों ये आप भली बात ही समझ रहे होंगे, ये तमाम चीजें करते हुए नजर आता है। कस्टमर केयर वाली देखिए कॉन्टैक्ट सेंटर भी इसका जो है सर्विस है। मार्केटिंग एंड सेल्स सेगमेंट में भी कंपनी जो एक्टिव है और यहाँ पर ये क्या प्रोवाइड करता है देखिए, marketing research and data capture, event driving marketing campaigns, ये सभी चीजें करते हुए नजर आता है और ये पूरा रोड में भी तैयार करके रखा है। बाकी कंपनी का तो गया ये बिजनेस सेगमेंट दोस्तों। नेक्स्ट अगर मैं फाइनेंशियल पैरामीटर को दिखाऊं, लेटेस्ट आरओई कितना है कंपनी का, बीस दशमलव चार चार परसेंट जो है दर्ज होते हुए दिख रहा है। आरओसी देख पा रहे हैं आप चौबीस दशमलव नौ दो परसेंट की रिसेंट लेटेस्ट आरओसी कंपनी का आया है। नेट प्रॉफिट मार्जिन नौ दशमलव चार आठ परसेंट है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखिए बिल्कुल डेप्ट नहीं है दोस्तों, सिर्फ 0.01% जो है नजर आता है, 0.01 है।
बाकी कंपनी का अगर रिटर्न प्रोफाइल को हम देखेंगे, अब देखिए एक साल का अब रिटर्न कितना हो गया है, नेगेटिव में चला गया। देखिए माइनस अट्ठारह परसेंट यहाँ पर जो है कंपनी का रिटर्न दिख रहा है दोस्तों। बाकी कंपनी का डिलीवरी परसेंटेज देखिए 47.23% आज के दिन यहाँ पर उठाया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी का जो है नंबर्स, नंबर्स कैसा है, क्वार्टरली परफॉर्मेंस अगर दिखाऊं, पहले मैं ईपीएस को दिखा रहा हूं, 75 पैसे था सितंबर में, दिसंबर में 3.54 यहां पर आ गया, तीन रुपया चौवन पैसे का ईपीएस दर्ज हुआ है। नेट प्रॉफिट देखिए क्यू वन क्यू बेसिस पे 4 करोड़ से सीधा 20 करोड़ पहुंच गया है। वाई ऑन वाई बेसिस पे भी कंपनी का देखिए यहां पर जो है ग्रो, ग्रोथ होते हुए दिख रहा है। रेवेन्यू 85 करोड़ से बढ़ के 90 करोड़ लेटेस्ट दर्ज होते हुए दिख रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर चलेंगे, देखिए यहां पर प्रमोटर के पास कितना शेयर है, 59.98% की शेयर है, 60% की शेयर ये लोग होल्ड करते हैं और कोई भी शेयर देखिए प्रमोटर का प्लेस होते हुए भी नहीं दिख रहा है। एफआईआई क्या कर रहे हैं, 19.8% इनका होल्डिंग हो गया है, ये होल्डिंग अपना बढ़ा दिए दोस्तों, बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं फॉरेन इन्वेस्टर। डीआईआई देखिए 6.65% की होल्डिंग इनके पास है। डीआईआई भी, इंस्टीट्यूशन वाले भी अपना होल्डिंग बढ़ाते हुए दिख रहे हैं। पब्लिक के पास 13.57% की होल्डिंग अब है। हमारे लिए भी बहुत बड़ा मौका है दोस्तों। कंपनी आप देख पा रहे हैं आपके सामने टूटते हुए दिख रहा है, टूट गया है पूरा, अपने 52 हुई खाए से नीचे ही चला गया है। हालांकि वैल्यूएशन सस्ते में नहीं है, फिर भी दोस्तों यहां पर देखिए रेंज बढ़िया है। आप एक एक करके, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि आप 10 शेयर 15 शेयर एक साथ उठाइए, एक एक करके इसमें इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। बाकी कंपनी का जो है बैलेंस शीट क्या है इसके ऊपर हम चलेंगे। टोटल रिजर्व एंड सरप्लस कुछ है क्या? बिल्कुल दोस्तों देखिए 287 करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व है। कर्जा तो नहीं है, लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा कर्जा है जो कि 13 लाख का नजर आता है। कैश अपने हाथ में कितना कैश है कंपनी के पास इसको भी हम देखेंगे। 321 करोड़ का टोटल एसेट भी बढ़ के 589 करोड़ हो गया है। कंपनी शानदार है, बिल्कुल इग्नोर ना करके आप इसमें दोस्तों इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। बाकी कंप्लीट डिसीजन तो आपके खुद का ही रहने वाला है। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर देंगे। जय हिंद।